राधे राधे दोस्तों, आज मैं आपके सामने शेयर करने जा रही हूँ एकदम देसी स्टाइल पनीर मसाला की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही आसानी से मिलने वाले इंग्रेडिएंट्स से बनकर तैयार हो जाती है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने पैन में तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। आप तेल अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लीजिए। अब यहाँ पे मैंने पाँच से छः कलियाँ लहसुन की डाली हैं। साथ ही मैंने यहाँ पर तीन प्याज को मोटे मोटे स्लाइसेस में कट कर लिया है। प्याज को हमें लगातार चलाते हुए बढ़िया तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। यहाँ पर प्याज फ्राई हो चुकी है। अब हमें प्याज को एक प्लेट में निकाल लेना है। यहाँ पर मैंने अदरक को फ्राई नहीं किया है। आप चाहें तो प्याज और लहसुन के साथ अदरक को भी फ्राई कर कर निकाल लीजिए। अब इसे ठंडा कर लेना है। ठंडा होने के बाद हमें मिक्सी के जार में डाल देना है और पीस कर इसका बढ़िया सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। इन्हें भी हमें पीस कर इसकी प्यूरी बना लेना है। टमाटर पीसने के बाद उसी बचे हुए तेल में यहाँ पर मैंने एक चम्मच जीरा, दो छोटी इलायची, चार से पाँच काली मिर्च, दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार लौंग और एक तेज पत्ता लिया है। इनका हमें तड़का लगाना है। थोड़ी देर फ्राई होने के बाद इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच सब्जी मसाला और एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। यहाँ पर आप गैस की फ्लेम को एकदम स्लो ही कर लीजिएगा और मसालों को कुछ सेकंड के लिए लगातार चलाते हुए भून लीजिए। मसाले भुनने के बाद हमने जो टमाटर का पेस्ट बनाकर रखा था हमें डाल देना है और लगातार चलाते हुए हमें भून लेना है। दोस्तों, अभी तक मैंने इसमें हरी मिर्ची का तड़का नहीं लगाया है। अब यहाँ पर मैंने तीन से चार हरी मिर्च ली हैं, जिसे मैंने लंबा लंबा कट कर लिया है, डाल देंगे। आप चाहें तो स्टार्टिंग में ही हरी मिर्च का तड़का लगा सकते हैं। टमाटर यहाँ पर हमारे थोड़े भुन चुके हैं। अब यहाँ पे मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच दही लिया है। दही हमें बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं चाहिए, नहीं तो सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा खट्टी हो जाएगी। दही को भी हमें लगातार चलाते हुए भून लेना है। मैंने सभी मसालों को दो से तीन मिनट लगातार चलाते हुए भून लिया है। मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं और मसालों ने तेल भी छोड़ना शुरू कर दिया है। दोस्तों, अब यहाँ पर हमने जो प्याज का पेस्ट बना कर रखा था ना, हमें डाल देना है। प्याज हमारी ऑलरेडी पकी हुई है, इसलिए अब हमें मसालों को बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस आप एक मिनट ही लगातार चलाते हुए मसालों को भून लीजिए, जिससे प्याज मसालों में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी। यहाँ पर सभी मसाले अच्छी तरह से भुनने के बाद अब हमें पानी डालना है।
अभी मैंने इसमें एक ही कप पानी डाला है। हमें लगेगा तो हम और पानी डालेंगे। यहाँ पर ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी है, इसलिए मैं इसमें एक कप पानी और डाल रही हूँ। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, अभी तक हमने सब्जी में नमक नहीं डाला है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल लीजिए। मैंने एक चम्मच नमक डाला है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ग्रेवी में उबाल आने लगा है। अब यहाँ पर मैंने 200 ग्राम paneer लिया है। यहाँ पर हमें paneer को फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो फ्राई भी कर कर डाल सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस सब्जी में हमें काजू का पेस्ट या फिर क्रीम डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें इसे ढककर पकाना है दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में। दो मिनट के बाद यहाँ पर हमारी सब्जी पक चुकी है। इसमें हमें एक चम्मच कसूरी मेथी का डालना है या फिर आप हरा धनिया डाल दीजिए। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए हमारी देसी स्टाइल पनीर मसाला की सब्जी बनकर तैयार है। आप भी ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। दोस्तों, यहाँ पर सब्जी अच्छी तरह से पक चुकी है। अब आपको इसमें जो भी खड़े मसाले दिख रहे हैं आप उन्हें निकाल दीजिए। तो लीजिए हमारी एकदम देसी स्टाइल बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट paneer masala की सब्जी बनकर तैयार है। इसमें हमने बहुत ही कम मसाले डाले हैं, फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप भी एक बार इस तरह से इस paneer masala की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और ट्राई करने के बाद वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री कृष्णा।